तो कैसे हैं आप सबी लोग इसमी में आप मोहन थमनेल देखके तो समझी गए होंगे कि आज हम लोग किसका बैंड बजाने वाले हैं आज में बात कने वाले हैं डॉली चाय बाले के बारे में इनका चाय पीकर आपको कुछ हो ना हो तो इन लूज मोसन जरूर होगा हाई मुझे ये बात समझ में नहीं आती चाय मनाने का ये कौन सा तरीका पीछे में बैठे उस आदमी को ही देख लो ये वालिया भी सोच रहे होंगे कि कहा चाय पीने आ गया अगली बार से बीबी के हाथ से दो डंडे जरूर खालूंगा लेकिन चाय पीने यहां बिलकुल न रोज रोयल नहीं खरी सकता है वक्त बदलने में वक्त नहीं लगता है दोस्तों तू महिनत तो करो क्या क्या बोला आपने कौन कहिता है एक चाय बेचने वाला रोज रोयल नहीं खरी सकता है रोज रोयल नहीं खरी सकता है पहले रोस रोस बोलना तो सीख लीजिए उसके बाद खईद लीजिएगा वैगा वैसे अभी ये बाद बोलना नहीं चाहिए खईद भी सकते हैं क्योंकि बिल्गों तो चाहिए जब डॉली भाई ने विल्गेट्स से अपने चाहि के पैसे मांगे होंगे 15 रुपे ये लेकि विल्गेट्स को सुनाई दिया होगा 15 क्रोर रुपे ला इतिनी तेजी से ये ग्रोथ कर रहा है ये देखकर मोदी जी को भी जर लग रहा होगा कि कहीं पॉलर्टिक्स में ना आ अब रुणा सुनु किजिए इनके वरापाव में हर चीज और गैनी लेगी वो इसलिए नमक नहीं डाली जाती क्योंकि आशू से बड़ा पाव पहले ही नमकीन हो जाती है इसलिए तो वरापाव और गैनिक कहलाता है तो हाई गाइस मैं हून अकुर का डॉली चाह वाला मै मैं हो दिली में आडीली में बहुत नाम सुना हो कि दिली का डॉली वरापाव ज़ो आप लोगों खेले हैं इससे महंत का नाम दे दिया गया गाइस माशाला जी डोली चाय वाला दुबई में पहुंच गया है वाई एक बार भाई को बोले हमने आपको इन्वाइट करना है तो आप बलाएंगे हम दूर आएंगे तो माशाला हमारे पास आगें इंडिया से वह तो आना ही था क्योंकि अगर नहीं आते तो दुबई आप लोग डॉली की चाय पीने जाए या ना जाए दिली के बड़ा पाव खाने जाए या ना जाए लेकिन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आज के वीडियो में इतना ही तब तक के लिए मिनते हैं अगले वीडियो में वह मैंने टासी मुस्यों आइट जाए जाए